हेलो स्टुडेंट्स, हाव यू, होप यू, अला डूइंग वेल, एंड स्टे सीव, एट यार हूँ, आज हम पढ़ेंगे, कल हमने अउग की मात्रा पढ़ी थी, हमने वेंजनों पर अउग की मात्रा लगाना और अक्षरों को जोड कर लिखना आपको हम वक्ता, ओके, तो आ सीडबलू, आज की डेक्ट, पोर्टीन, ओबलिक, जीरोगल पावलिक तो थाउजन, टीन, वेनटेटो, ओके, सो पढ़कर लिखिए, पढ़ना है और लिखना है, ओके, सो देख़े हाँ यहाँ पर गां में आउँ की मात्रा क्या है यहाँ पर गा में आउ की मात्रा गव र और व गरव क्या हो गया ये गरव नेक्स्ट है ना में आउ की मात्रा का छोटा का र छोटा र नौकर क्या हो गया ये नौकर नेक्स्ट है दोण ना दा में आउ की मात्रा र ना में आ की मात्रा ना दोण ना नेक्स्ट है हा चोटा हा था में आउ की मात्रा थऊ र और आ में आ की मात्रा ना र थाओ ना नेक्स्ट है, खा में छुटी की मात्रा खी, ला में अउ की मात्रा लव, ना में आ की मात्रा ना, खिलो ना नेक्स्ट है, जा में अउ की मात्रा जाओ, हा छोटा हा, रा में बड़ी की मात्रा री, जोहरी नेक्स्ट है, माउ मलवी, मा में अउ की मात्रा माउ, ला छोटा ला, वा में बड़ी की मात्रा वी, माउ वलवी ओके चलिए रिपीट विथ मी गव रव गा में आउ की मात्रा गव रा छोटा रा व छोटा व गव रव नामें आउ की मात्रा नव का छोटा का रा छोटा रा नो कर क्या हो गया ये नो कर से विथ मी नेक्स्ट है खा में छुटी की मात्रा खी, ला में आउ की मात्रा लव, ना में आ की मात्रा ना, खी, लव, ना, खिलो ना. नेक्स्ट है, जा में आउ की मात्रा जव, हा छूटा हा, रा में बड़ी की मात्रा री, जोहरी, ओके, जोहरी, जोहरी नेक्स्ट है, मा में आउ की मात्रा, मौ, लव, वा में बड़ी की मात्रा री, मौल री, ओके, गोरव, नोकर, दोणना, हथोड़ा, बिछोना, खिलोना, जोहरी, मौल री, ओके, तो इस प्रकार से आपको इनको परना हैं और फिर लिखना है साथी साथ, ओके, तो यहाला आपका classwork था और यह इस side वाला आपका homework है, okay students, तो यह आपको homework में complete करना है, जैसे अभी हमने, बोल बोल कर हमने लिखा है, तो वैसे ही आपको भी बोलते जाना है, और यहाँ पर write करते जाना है, okay, तो ऐसी ही आप करेंगे, तो आपको reading भी अच्छे से आजाए और लिखेंगे सुन्दर राइटिंग में ओके स्टूडेंट सु बाई बाई have a good day